वेल्कम बैक मैं मन्वीर कौर पंजाब इंट्रस ता अज नंबर चार एपिसोड है एदिश गल करांगे इंडिया कैनिडा इना दोना देशां दी दोनों वड़े मुल्खां दी आपसी टसल एद एदे विच पंजाब हुन इंडिया कैनिडा दा जेडा डिप्लोमाटिक रौ हुन जेड़ी टसल एक बहुत ही डीप लेवल ते पहुंच चुकी है सब तो हेटले स्थर ते इस टाइम इंडिया कैनिडा दा रिलेशेंशिप है एजेड़ी दोना देशां दी आपस दे विच जेड़ी एक तरहां दी कड़तन बाजी है गिया दूशन बाजी रही है एए आप एनू किस नजरिये ना देखी है एक बहुत वड़ा कंसर्न मेरे लिए हमेशा रहा हैगा कि ए फाइव आई इंटेलिजेंस वर्सिज इंडियन इंटेलिजेंस दा आपस दा पेड़ हैगा या ए यूएस से कैनेडा ब्लॉक दा वर्सिज इंडिया ना पेड़ हैगा औ और नेटो ब्लॉक वर्सिज इंडिया उस फ्रेंड विद रशिया कि एहो जी लाइट देवेचे नू देखके आपा समझन दी कोशिश करियें या एक कैनेडा दा ते इंडिया दा आपस दा एक टकराव है या इस तो वी अग्यवद के कि ए सिखा दा ते इंडिया दा टकर कि इस तो पर मुखरूप ची शुरू हुई या पर इस तो भी पिछे जदों दी लिब्रल गर्मेंट कैनेडा देवेच जस्टिन ट्रूडो दी आंदिया उस तो बाद एक फ्रेम वर्क ऑन टेरोरिजम एक्स्ट्रीमिस्ट एक्टिविटीज उथे बनदा है गर उस तो बा इंट्रस्ट दा टॉपिक बना के संजया जावे पंजाब दे विच आपा जान दे हैं कैनेडा दे नाल पीपल तो पीपल रिलेशंशिप पंजाब दी वड़ी इन्वेस्टमेंट कैनेडा दे विच पूरी नॉर्थ अमेरिका ची है पंजाब दे लोग बहुत वड़ी सब्सक्राइब है कोशिश करें जो फ्रॉम नैशनल प्रस्पेक्ट्टिव ये जियो पलिटिकल इशु हो सक्दा नेशनल इंटरनाशनल हो दे विच उसागदा पर पंजाब दे विच बैकि ए पंजाब दा इंट्रस्ट था में पंजाब दै जड़े मुल्क था तरे एंड कि एंडिया-कैनेडा दी टसल पंजाब इंट्रस्ट दे एपिसोड दे विच मैं क्यों लगके आ रही है किया क्योंकि इंडिया-कैनेडा दे आपसी कोई वी डेवल्पमेंट हुंदिया ने दे रिष्टियां दे विच वधिया हूं या ओन दे नेगेटिव साइड ऑफ दे स अगली वर्सी जेडी सी जेडी पिछले कुछ मीनने पहला सी हो दो दल खाल्सा वलो एक प्रोग्राम और्गिनाइज कीता गया सी इंफेक्ट दल खाल्सा एक लौती जथे बंदिया पंजाब चो जेडी हर्दीप सिंग निजर गुर्पत वन सिंग पन्नू हुना थे जिस होर वी इंपोर्टेंट हो जान दा जदो दल खाल्सा दा प्रोग्राम जून 2004 दे विच ही अकाल तक साब दे जत्यदार उते मजूद हुन दे ने क्यानी रगबीर सिंग एंड एसची पीसी नाल उना दे उते एसची पीसी दे परदान उते हुन दे निया नियर दा गोल्डन टेंपल ए प्रोग्राम पो गस्मागम करवाई जान दे निया दे विच हरदीप सिंग निजर नू शहीद शहीद कैन दा ते जड़ा जड़ा सेंट्रोल सिख म्यूजियम हैगा दे विच उनना दी तस्वीर लौन दा जड़ी गल हैगी उत्थो तुर दिया और अकालतक साब दे जथेदार दी बड़ी सिद्धी स्टेट्मेंट सी अगर मैं गलत नहीं आएं प्रेटी शूर आन दिस की उनना वल्लवे क्या गया सी की हरदीप सिंग निजर कौम दे शहीद ने कौमली कम कर रहा सी अगला पॉइंट ए है पंजाब इंटरस दे विच की जदो कोई वी कारवाई गुर्पत वन सिंग पन्नू हरदीप सिंग निजर होना थे इंडिया लेवल नेशनल लेवल ते किती जन दिया ता ओधा असर पंजाब च जरूर नजर आनदा है जिमें की जदो गुर्पत वन सिंग पन्नू ने अराउंड उनी वी सेप्टेंबर इसे साल जदो दे वलो एक सिवल सूट पार्थ सरकार एंड एजन्सियां दे कुष्ट ओफीशियल्स दे खलाफ किता जन्दा था पंजाब दे विचे रेड हुन दिया तें थामा ते रेड हुन दिया वन वस मोहाली अन सिंग निजर टेरोरिस्ट कोशित किते हो इने इंडिया ने और उना दे टेरोरिस्ट यूनिट्स कम कर रहे ने इंडिया दे विच एदिया खबरां जेडिया ने ओ पंजाब जो ही निकल दिया ने जिमें अपने सामने बार-बार खबरों दिये की 6 for justice दे नाल जुडे होई operatives अरेस्ट कीते गया ने ए जानकर यापानू just a month back DGP पंजाब ने दिती सी जदो तिन मुंडे बठिंडा तो तलवंडी साबो अन बठिंडा तो अरेस्ट कीते गया सी की 6 for justice ली कम कर रहे सी एंड कम की कर रहे सी स्लोगन खालिस्तान दे जगा जगा ते लिख रहे सी इन बठिंडा एंड इवन G20 समिट दे दूरिंग वी जेडे पंजाब तो पंजाब तो कुष मुंडे अरेस्ट हो इसी जना ने उत्थे मैट्रो स्टेशन दे उत्थे कुष स्लोगन ज इस तरह अन दे लिखे सी सो ए एक पंजाब इंटरस्ट दा मुद्दा बंदा हैगा जिमें एक गैंक्स्टर नू एजी टीएफ ने अरस्ट कीता सी एवी पिछले मीने दे ही लगपा खबर है ता ओवी जेडी खबर सुर्खी साढ़े सामने आई सी ओही आई सी की हर्दीप सिंग निजर देनाल काफी क्लोस जोड़या होया बंदा सी जेड़ा पंजाब दे विच अपना टेरर मड्यूल चला रहा सी जेनू पंजाब पुलिस ने बस्ट कीता सो ए जेड़िया पूरे फिगर में तो नू दे रही है जड़े जड़े नंबर में तो अड़ेगे एफेक्ट राख रही है गिया यह ही दुखान देने की हदीप सिंग निजर गुटपतवन सिंग पन्नू हुना नू चेड़ा टेरोरिस्ट कहना है गा ओ दा वड़ा अदार जड़ा है पंजाब दे विचो FIR पंजाब दी बैक्राउंड और हिस्ट्री दे विचो ही कड के बनाया जन्दा है इन दा सेम वे पंजाब दे विच हो या कटनावा ने वी कैनेडा अमेरिका दे विच इंडियन अम्बैसी ते जड़े तरने परदर्शन अमरित पाल दे विचो हुए ओ सारे आंदा इंपक्ट जड़ा हो थे समय तो समय आपानू देख करनू मिल दा है पंजाब और कैनेडा दे विचाले बहुत वद्ड़ा people to people रिष्टा है बहुत वद्डे वीजयत्प हो लाग देन बहुत वद्ड़ा ट्रैफिक है जड़ा continuously कैनेडा नू पंजाब दा जा रहा है गा और उद्रों आ वी रहा है गा ये two-way ट्रैफिक हैगा तो एदे नाल जदो इंडिया केनेडा दे रिष्टियांच प्राब्लम आदिया है ता पंजाब इंट्रस्ट दे विच एक कारण बनदा हैगा कि एदे नाल आम लोग पंजाबी लोग जिना दे को वड़ी उना दी मजबूरी ही है अल्मॉस्ट क्योंकि एथ होना अपना एक एजी रूट उना दे ली पर वेख़दा लगदा है कैंट बहुत एजी ली वीजा स्टडी वीजा लेके अपने थो विद्यार थी जा रहने नौजवान एक डेटा एक है कि कैनेडा दे विच दो हजार बाई दे विच साधे तिन लख पंजाबी स्टूडे कैनेडा दे विच सेगे साधे तिन लख दे करी बहुत बड़ा नंबर हैगा सो जो भी इंडिया कैनेडा दे रिलेशनशिप्च कोई नैशनल लेवल थे जियो प्लिटिकल लेवल थे कोई ड्वेल्पेंट सुन दिया ने उना दा असर पंजाब दे लाजमी तौर दे हैगा प्लस इस तो भी अके पंजाब दे C.I.A. खरड दे विच जिस गैंक्स्टर दी इंटर्व्यू पुलीस हिरासत दे विच पुलीस दी मजूदगी दे विच एक बड़े सैटलाइट चैनल दे जिस गैंक्स्टर दी इंटर्व्यू पंजाब पुलीस दे कुशदकारी जेडे ओर्गनाइजड गैंग ने जिदा होना ने प्रेस कॉंफरेंस दे विच आर्सी एंपियर होना दे जेडे पुलीस अदकारी से होना ने केहा की पोटेंशली इना गैंग्स्टर खासता और ते लॉरेंस भिष्णोई एंड अधर्स नू गर्मेंट ऑफ इंडिया और इना दे एजेंट जेडे ने ओ कैनेडा दे विच एक्स्टॉर्शन अधर वाइलेंट एक्टिविटीस ली पोटेंशली वर्त दे हो साकते ने लॉरेंस भिष्णोई ओही लॉरेंस भिष्णोई जेदी इंटर्व्यू पंजाब दे विच जदो उनू लेक्या है जान्दा पुष्टाश दे लई उस समयोधी इंटर्व्यू पुलिस दी हिरासत दे विच रिकॉर्ड हुन दी और शेमीने बाद जाके पब्लिक लोकां दे समने कर दिती जान्दी और पंजाब दे डीजेपी नो भी चूटा पैना पया और पंजाब दी स्टेट ने पंजाब दे मुक्रमंतरी साहब ने इस चीज दे जिते पंजाब दी पुलिस दा गैंस्टर दा सिद्धा नेक्सल समने हैगा उधे ते कोई स्टेटमेंट पंजाब दी सरकार वल्लो साथे समने नहीं आई हैगी हलाकि हाई कोट जाके उल्टे स्टेंड लेंदे रहने इंडिया एंड कैनेडा दी अपनी डिप्लोमेटिक टसल नो एदे उत्ते पंजाब दे हित बहुत पारी ने बहुत बड़े ने इस करके नो पंजाब इंट्रस्ट दे आज दे इस पंजमें एपिसोड दे जो तौड़े समने एसे एंगल तो रखना ज़रूरी सी दीज वर देना होएगा कि सब तो हेठले लेवलते इंडिया कैनिडा दे रिलेशन्शिप इस समें पहूंच चुके ने एनने पहला नहीं पहूंचे सी हर्दीप निजर दे मर्यदर तो बाद जिनने इस समें पहूंच चुके ने जो कारवाई कनेडियन सरकारवल्लों की ती गई है एदे चो रिकवर होन ली लंबा समा लगेगा, इंदिया-कनेडा रिलेशन्शिप हो सागदा, this is merely मेरी एजम्शन है कि एनी शेती रिकवर नहीं होन पानगे और टसल जेडी है, एक अड़तन जेडी है, आपस देविच वाद्धी जाएगी, जो की वापरिया हैगा, what happened, what happened is, कि कैनेडा वल्लों डिमांड कीती गई कि इंडिया दे जेडे हाई कमिशनर और अदर डिप्लोमेट्स, टोटल शे जाने, जेडे कैनेडा दे जेडे डिप्लोमेटिक मिशन्स थे, पार्ती डिप्लोमेट्स ने, इना दी डिप्लोमेटिक इम्मूनिटी जेडी है गया, उन छे डिप्लोमेट्स नू इन्वेस्टिगेशन जड़ी चल रही है ए इन्वेस्टिगेशन केवल हर्दीप सिंग निजर होना दे मडर केस दी नहीं है बलकि कैनेडा दे रसी एमपी ने दस्या कि इस तो वी इलावा होर वाइलेंट एक्ट्स दियां कुछ कुछ की इन्वेस् गर्मेंट नू संडे अंड मंडे दी दर्म्यानी रात मैंश दो दिन पहला ए इन्डिया नू कम्यूनिकेशन गर्मेंट ने पेज देता सेगा के हासी की डिप्लोमेटिक इम्म्यूनिटी ना दी हटाओ ता की केनेडा इन्वेस्टिगेशन दे विच ए शिक्स हाई अपनी समन को सिकिया है थैकए और मनना यह था क्योंकि दी को सब्सक्रवी अंडिया ना ही डिपो मेंटिक जिपलोमेटिक इम्म्यूनिटिक है उन्नो hटा के Canada ना ल्कॉपरेट नहीं कीता इंवेस्ट्रीजेशन चे इस करके उना नहीं 6 के तिने पर इंडियन 2d legitya वेहही करीया कि इंडिया ने अपने डिप्टोमैट्स अपने हैuite मिशनर प्लस पंच अधर डिप्लमेट्स नु उत्थो विड्डरॉ हागा कैनेडा तो और बदले दे विच कैनेडा दे दिप्लोमेट्स नू भी इंडिया ने एक्सपैल कर देता है इंडिया ने लॉजिक दिता है कि इंडियान गवर्मेंट ओफिशियल्स, डिप्लोमेट्स, कैनेडा दे विच, सेफ नहीं सिगे, इस करके इंडिया ने उत्व विड्रॉ कीता है, तो दो एंगल तो खबर अपने सामने है किया, Canadian Police Agency दा कैना है कि उना कोल वड्डे एविडेंस ने, they have the evidence, जड़ा दखौंदेने एविडेंस कि Indian Government, the agents, were involved in criminal activity in Canada. मेन जो RCMP दी जड़ी पुलिस है, Canadian Police दी जड़ी प्रेस कॉन्फरेंस सी गी, एदे विचो चार वड्डे पॉइंट अपने सामने हैगा, सब तो पहला, चार मुद्डे ने वड्डे, सब तो पहले हैं कि violent extremism, हिंसक तौरते वद्डी होई कट्ड़ता, हिंसक रूप वाली कट्ड़ता, दोना मुल्कां दी, एदे माइने की हो सकते ने, इननों आपा बाच एक्स्प्लोर करन दी कोशिश करांगे, पर फिल्खाल जानकारी देन लिए, चार पॉइंट रखने जरूरी ने, दूसरा पॉइंट जड़ा उना वालो रेज कीता गया कि, गर्वर्मेंट ऑफ इंडिया दे एजेंट्स दी, पोटेंशिल इन्वाल्मेंट जो कैनेडा दे विच, क्रिमिनल अक्टिविटीज, वाइलन अक्टिविटीज, कुश और नाल, इवन मडर, एंड मडर इत्थे हरदीप सिंग ने जर्दी रेफरेंस दे नाल ही आपा मन सक देया, तीसरी जड़ा वड़ा पॉइंट आर्सी एंपी दे वालो अथे रख्या गया है कि, इंडियन गवर्मेंट दे, एजेंट प्लस जड़े और्गेनाइज क्राइम ने, और्गेनाइज क्राइम वाले आंचो स्पैसेफिकली दोवरी नाम लिया गया है, लॉरेंस बिश्नोई गैंग एंड अदर गैंग्स दा, कि इना दे नाल मिलके, गवर्मेंट ऑफ इंडिया, गवर्मेंट ऑफ इंडिया दे एजेंट्स, प्लस गैंग्स्टर्स, और्गेनाइज क्राइम वाले सिंडिकेट्स दा, आपस जो मिलके, एक पर्सेप्शन कैनेडा दे विचे हो जा, पैदा करन दी कोशिश हैगी सी, ताकि दिखाया जा सके कि कैनेडा सेफ कंट्री नहीं हैगी फोर साउथ एशियन कम्यूनिटीज और साउथ एशियन कम्यूनिटीज वर एट टार्गेट, इस तरह दे पोटेंशियल उना ने एगलना अपने सामने उस प्रेस कॉन्फरेंस दे विचार सी एंपी ने रखिया ने जड़ी प्रेस कॉन्फरेंस बहुत वड़े लेवल ते, ओनली सोर्स ओफ इंफरमेशन आ इस समय अपने को जेदे चो ए सारी गलबात निकड़ भी रही है कि और चौत्था और आखरी वड़ा मुद्दा हो दे विच वानदा है कि केनेडियन डेमोक्रेटिक प्रोसेस विच इंटर्फेरंस था, क्रेडिबल एलिगेशन तो क्रेडिबल एविडेंस दी जड़ी गल होन एथो तक पांची है पर इस वक्त तक आंदे होए दो चीजां एक वड़े लेवल ते बदलिया ने ए पूरे इंडिया-कनेडा दे रिलेशन दी आपसी टसल दी सब तो पह इजिया दे मुल्क है गया, इस क्मुनिटी नो थ्रेट दे रूप दे विच भी अगे लिया गया है गा, दूसरा बड़ा पॉइंट जड़ा इस समय बदलिया है गा, ओ है कि पहला तक ता हरदीब सिंग निजर दे कतल केस तक ही सारी गलनों महदूद करके ही इंडिया दे विच भी और कैनेडा दे विच भी दिख्या जा रहा है सी खास तोर ते इंडिया दे विच लेकिन इस वक्त जदो आपा इस पूरे मैटर नो और जड़ी नवी एसकलेशन वदी है गया, इननू देख दियां था एरे विच होन फॉरन इंटर्फेरेंस, इंडिया दी इक प्रोसेस ते विच जड़ी इंटर्फेरेंस है, ए एक नवा बड़ा बड़े ऐलिगेशन ने एक नवा केस एक तरा देनाल अपने सामने हैगा, इट्स नो लॉंगर की केवल और केवल, हर्दीप सिंग निजर केस इस तो बड़ा कॉंटेक्स्ट बना के हुन इंडियान इंडियान गवर्मेंट दी इंटर्फेरेंस, इंडियान गवर्मेंट, डिप्लोमेंट और अर्गनाइजड क्राइम दी इंटर्फेरेंस, डेमोक्राटिक प्रोसेस, और साउथ एजियन कम्यूनिटी नू खत्रा एक तरा दा जड़ा वाइलेंट किसम दे जड़ा क्राइम है ओधा एक्स्पोजर जड़ा ओधा सारा एलिगेशन जड़ा ओ इंडियन गवर्मेंट एजन्ट एंड एंड जड़ा ओर्गेनाइस्ट क्राइमा ओदे ते लिया के कैनेडा ने हुन सारी गालनों राख दिता है कैनेडा दे विच पहला वी एक पब्लीक इंक्वारी पब्ल एदे विच इंडिया दी वी इंक्वारी जड़िया शुरू कार दिती गई है कि इंडिया दी इंटर्फेरंस कैनेडा दे डेमोक्रेटिक प्रोसेस दे विच किनिक होई है कैनेडा दे पार्लिमेंटेरियन्स दी अपनी एक इंक्वारी कमिशन है उना दा उना दी कमेटी है जेड़ी कमेटी ने पहले नमबर थे क्या है कि उना नो वड़ी इंटरफेरंस चाइना तो ओं दिया, कनेडा दी सरकार एंड आधे डेमोक्राक्रेटिक इंस्ट्विशन दे विच और दूसरे नमबर थे उना नो वड़ी इंटरफेरंस इंडिया तो आ रही है गिया और हून इस समय रशिया भी पिशान रहे गया पहला दूसरे नमबर ते रशिया हुंदा से गया हुन ए जडियां सारी जड़ा डेटा हैगा ए मेरली एक तरांदे नाल साथे समने कैनेडा तो जड़ी कैनेडियन प्रस्पेक्टिव तो खबर है वड़ियां अपने समने और इना नू विया अगे साबित करना इदे विच अगे स्थापित करना इना इना एलिगेशन नू एक वड़ा टास्क होएगा लेकिन जिस तरहां RCMP दी ए प्रेस कॉंफरेंस सी ओदे विचे जे हुजे इल्जाम बड़ इस पस्ट रूप दे नाल उना ने लगाए इन्डियन डिप्लोमेट्स दी इम्मुनिटी हटा के उना नू इन्वेस्टीगेशन दी इन्वेस्टीगेशन दा हिस्सा बनान दी जड़ी मन्शासी ए बहुत पस्ट रूप दे विचे अपने समनी राख रिया की Canadian government और Canadian agencies बहुत समय समय ardently इस गलते हैगे ने की इंडियन एजेंसियां दी डिरेक्ट इंडिरेक्ट इन्वाल्मेंट रहिया ए बड़ा इल्जाम है इंडिया दे उते एड दे सेम टाइम गुर्पतवन सिंह पनूदा के समेरिका दे विच चल्दा प्या है का हूं चेड़ी अंडरलाइन इस होल मुद्दे थल्ले वाली अंडरलाइनिंग इशू हैगा जेनू बाला आपा टच नहीं कार दे हैगे ओ है कि सब तो वड़ी चीज डाइस्पोरा तो अधेस्पोरा डी सॉफ्ट पावर आपा कमांगे डाइस्पोरा इस समें आप जदो देखते हैं कैनेडा दे विच ता वड़ा नंबर इंडियन लोग ने इंडियन लोग तो भी अपा अगर देखिया ता साफ एशियन ने साउफ एजियन जो वड़ा नंबर इंडियन नहीं और इंडियन जो वड़ा नंबर आइदर फ्रॉम गुजरात और फ्रॉम पंजाव इदो कम्मुनिटीज था है गया सम होनो थे राजस्तान तो भी नंबर वड़ा हो रहा डेली तो भी वड़ा है वट ए जड़ा डाइस्पोरा दे विचला आपसी पाड़ा है गया केनेडा दे विच एक सिख डाइस्पोरा बन चुका है गा और दूसरे पासे इंडियन डाइस्पोरा आपा एंडिया दे और केनेडा दे प्रिष्टियांची युनीक नहीं है पर जित्थे वी किते वड़ा नंबर किसे एक खास देश दे लोका ना किसे होर मुल्क दे इंडिया दे चोना हून ता पंजाब आपा इंडिया दे विच बैठी देख देया कि इवन कॉंग्रस पार्टी एंड बीजेपी वी डाइस्पोरा तो बहुत तरादा प्रेशर बहुत तरादे प्रोग्राम बहुत तरादिया विजर्ट्स ओते करके इस सारे चीज नू इ इंफ्लुएंस करन दी कोशिश दे विच रहें दिया सो जदों आके कोई वी देश जड़ा अपने डाइस्पोरा नू अपने निजी फाइदेयां ली डोमेस्टिक फाइदेयां ली या ओ देश जे दे विच सब तो बड़े नंबर दे विच दाइस्पोरा बैठा है फॉर आणखडी हुं दिया ओधी ही एक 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 तरह दी अपने समने इंटो कनेडियन इट असल नजर आउंदी है गिया जड़ा डाइस्पोरा दी उथे का अपना पड़ा है अपने लेवल ते टिट फॉर टैट चेडिया है उथे वी चल रही है उथे दे डाइस्पोरा दे लोग बिकास पीपल टू पीपल इंवेस्टमेंट है पंजाब कैनेडा दी तो जिननी ख़वर अपने कोल इस समय आंदिया हूँ पंजाब दे विच चल रहे एक स्टॉर्शन रेकर्स दी नहीं है बलकी कैनेडा दे विच जड़े पंजाबी ने उनना जिनना एक तंग कीत जन्दा एक खबरा ओं दियाने और एदे विच वड़ी गल जो कनेडिया कनेडा दे कनेडियन पुलीस जड़ी उत्थों दी है उस एजन्सी दे वड़े लजाम इने की और गिनाइस्ट क्राइम नू वर्त रहने पार्ती एजेंट्स जड़े ने बहुत वड़े लजाम ने लेट्स सी एदे विच अगे की फर्दर और ड्वेल्प्स हो रियाने पर पार्ता स्टैंड बड़ा स्पश्ट है कि उना ने एस सारी जरिया एलिगेशन कनेडा तो आ रियाने इना नो अब्जर्ड किया है तह ए शुरू तो ही पार्त इस इना नो अब्जर्ड, irrational and मंदा आया है गा जो भी ए सारी गलबात होई या दे विच कैनेडा वलों मैक्सिमम लेवल दे उते जाके allegations ने हजे भी कोई भी evidence उना वलों पेश किता नहीं गया पर ए दावा किता गया कि उना दे कोल कैनेडा दे कोल उना दिया एजेंसियां दे कोल evidence जरूर है गया इंडिया ने इना नो अबजर्ड कहन दे होई नका रहाए इस सारी या इंडिया ने भी अपनी बंदी ज्वाबी कारवाई डिप्लोमेटिक लेवल ते कैनेडा दे वृत कीती है गिया पर एक चीज पंजाब च बैठके जो अज आपनो फील हो रही है कि जिते आपसी डिपलोमेटिक टसल दे नाल सो अज दी वीडियो तो अनो के में दी लगिया है दू एड यूर कोमेंट्स और मैं अब्सर्फ कर दिया है कि बहुत वड़ी ओडियन सा जड़ी वीडियो देख दिया और चो वड़ा परसंट उना इस चैनल नो सब्सक्राइब नहीं किता है गा इंड ए चीज मिन्नू वी सब्सक्राइब कर लिए जावे ता ओ बैटर होएगा मेरे लीवी थैंक यू सो मच